अप्रैल 2024 से ही पांच राशियों का बनेगा विवाह योग। पांच राशियों के घर में गूंजेगी विवाह की सहनाई और मिलेगा जीवन साथी का साथ। जी हां मित्रों, बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ रही है। मिठाई बांटने का समय आ चुका है, लड्डू बांटने, नाचने कूदने की कीजिए तैयारी। साल 2024 में अप्रैल के महीने में चार बड़े राजयोग बनने वाले हैं। उसके अलावा अप्रैल में ही साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा। चैत्र महीने के नवरात्रि की भी शुरुआत होगी। भगवान शनिदेव भी अप्रैल में उदय होने जा रहे हैं। शनिदेव अब जागृत होने जा रहे हैं और उसके अलावा गुरु और शुक्र के साथ ही शनिदेव के शुभ प्रभाव से पांच राशियां ऐसी है जिनका भाग्य उदय हो रहा है। पांच राशि वाले लोगों का अप्रैल से ही विवाह का योग बनना लगभग निश्चित माना जा रहा है। तो चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं कौन कौन सी है वो सबसे ज्यादा सौभाग्यशाली राशियां जिनकी किस्मत के दरवाजे अप्रैल 2024 से ही बदलने वाले हैं। अप्रैल में उनको बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। तो एक एक करते हुए सभी राशियों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। ऐसे में वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए और हाँ मित्रों, वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय लिखते हुए वीडियो को अपने मित्रों के साथ फेसबुक पर जरूर शेयर कर दीजिए ताकि काम की जानकारी का जो अपडेट है ना वो सभी व्यक्तियों तक पहुंच सके। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। जय श्री गणेशाय नमः। मित्रों, जीवन में अकेला होना यानी कि सिंगल रहना भी सबसे दुविधाजनक समय माना गया है, क्योंकि एक समय के बाद व्यक्ति को ऐसा एहसास होने लगता है कि मैं अपने माता पिता पर, भैया भाभी पर या अपने परिवार के ऊपर बोझ बन रहा हूं। मुझे भी जीवन साथी या जीवन संगिनी की आवश्यकता है। और कई बार क्या होता है ना कि बहुत ज्यादा प्रयास करने के बावजूद भी किसी व्यक्ति की कुंडली या राशि में पता नहीं क्या दुविधा आ जाती है, किसी ग्रह की बाधा आ जाती है कि उसका विवाह का योग नहीं बन पाता। उन सभी राशियों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ रही है कि अप्रैल 2024 में चतुष्ग्रही राजयोग बनने जा रहे हैं। चार बड़े राजयोग बनेंगे जिससे अप्रैल का महीना कई राशियों के भाग्य को खोलकर रख देगा, किस्मत को चमका कर रख देगा। तो चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं अप्रैल 2024 से ही सबसे पहली जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है वृषभ राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर ई उ ए ओ वा वी वु वे और वो से शुरू होता है, उनकी वृषभ राशि होती है। जिसे कि ओम प्रकाश, विमला, विमलेश, वेणुगोपाल, इंदिरा, ओमकारेश्वर, ब्रिजमोहन, बालकिशन, बालूलाल, इस तरह से जिनका भी नाम होता है ना, उनकी वृषभ राशि होती है। मित्रों, वृषभ राशि वाले लोगों के लिए अप्रैल का महीना आप लोगों के वैवाहिक संबंध को आगे बढ़ाने के लिए काफी ज्यादा नए मौके लेकर आने वाला है। अगर आप विवाह योग्य उम्र में आ चुके हैं तो 10 अप्रैल के बाद से ही आपको पता भी नहीं होगा, लेकिन आपके विवाह की बातचीत चलना शुरू होगी और धीरे धीरे रिश्ते की बात आगे बढ़ते हुए अगले कुछ ही दिनों में निश्चित होने की संभावना है और अप्रैल के महीने में ही आपको बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। उसके अलावा यह महीना वृषभ राशि वाले लोगों के लिए करियर और व्यापार दोनों को ही आगे बढ़ाने के लिए काफी नए मौके लेकर आने वाला है। एक तो आपको आर्थिक रूप से लाभ मिलेगा, प्रॉफिट होगा और उसके अलावा आपके जो शुभ चिंतक है उनके सहयोग से आपके सभी बिगड़े हुए काम अब धीरे धीरे बनने लगेंगे। धन कमाने के इनकम के भी नए नए साधन रहेंगे और आप लोगों की इनकम में भी बढ़ोतरी होगी। किसी विशेष व्यक्ति के सहयोग से आप लोगों को विवाह से जुड़ी कोई भी बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आप लोगों को केवल विवाह का लाभ ही नहीं होगा बल्कि धन का लाभ भी होगा और साथ ही समाज में भी आपका मान सम्मान बढ़ेगा। माता लक्ष्मी जी के शुभ आशीर्वाद से करियर के सिलसिले में आप यात्राओं पर भी जा सकते हैं और ये यात्राएं भी आपके लिए अच्छी और लाभदायक सिद्ध होगी। लंबे समय से आपके रुके हुए कार्य जो है वो अब पूर्ण होंगे, जिससे आप अपने आप को काफी ज्यादा हल्का या राहत महसूस करेंगे। आपका धैर्य और साहस बढ़ेगा। जो भी आपके सामने चुनौतियां, प्रॉब्लम या कोई भी परेशानी आएगी ना, तो उसका आप डटकर सामना कर पाएंगे। वहीं जो पहले से ही शादीशुदा है, ऐसे लोगों के पति पत्नी के आपसे रिश्तों में, संबंधों में सुधार होगा और आप लोगों को संतान से जुड़ी कोई भी बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। आप लोगों को उपाय बताया गया है कि अगर आपके विवाह में कोई भी दिक्कत आ रही है, बाधा आ रही है, तो शीघ्र विवाह के लिए आप गुरुवार के दिन किसी भी गाय को आटे के पेड़े पर थोड़ी सी हल्दी लगाकर खिलाएं और उसके अलावा कुछ गुड़ और चने की दाल भी आप गौ माता को खिलाएं। अगर आप गौ माता को प्रसन्न कर लेंगे तो निश्चित रूप से गारंटी के साथ मैं स्टाम्प पर लिख कर देता हूं कि मित्रों, कुछ ही दिनों में आपको विवाह से जुड़ा बड़ा सुख प्राप्त होगा। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से धन से जुड़ी सारी परेशानियां जो है वो वृषभ राशि वाले लोगों की समाप्त होगी। उसके अलावा वृषभ राशि वाले लोग शुक्रवार के दिन जब भी नहाने जाएं तो नहाने के पानी में कुछ बूंद आप इत्र या परफ्यूम की डालकर नहाएं। इससे भी कुंडली में शुक्र की ग्रह पोजीशन जो है वो मजबूत बनेंगे और शुक्र देवता के शुभ प्रभाव से आपको धन, संपत्ति, मान सम्मान, ऐश्वर्य के साथ ही सुख प्राप्त होगा। चलिए जान लेते हैं अप्रैल 2024 की अगली यानी कि दूसरी जो भाग्यशाली राशि बनेगी उसके बारे में। उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूंगा कि जिंदगी में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो कि बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं, तो वहीं कुछ लोग आपको ऐसे भी मिले होंगे जो बहुत कम मेहनत करने के बावजूद भी बहुत ही आगे तक पहुंच जाते हैं। तो वहीं जिंदगी में आप कुछ ऐसे लोगों से भी मिले होंगे जो पूरी उम्र भर मेहनत करते ही रहते हैं, लेकिन आखिर वो हासिल नहीं कर पाते जिनके वो हकदार होते हैं, यानी कि जीवन उनका गरीबी में ही निकल जाता। मित्रों, यह ग्रहों का खेल नहीं तो और क्या है। और इसी के समाधान के लिए हमारे गुरुजी आप तक लेकर आए हैं आपके अपने जीवन के बारे में व्यक्तिगत यानी कि पर्सनलाइज्ड कुंडली, जिससे आप घर बैठे यह पता लगा सकेंगे कि आपके नौ ग्रह आपके बारे में क्या कहना चाहते हैं। क्या आपकी कुंडली यानी कि किस्मत में कोई दोष तो नहीं? अगर दोष है तो वो क्या है, उसका समाधान क्या है? कोई ग्रह आपके लिए कमजोर तो नहीं, उसको मजबूत करने का उपाय क्या है? आपका भाग्य उदय कब होगा? जीवन में अच्छे दिन कब आएंगे? नौकरी या व्यापार किसमें आपको ज्यादा तरक्की, ज्यादा सफलता प्राप्त होगी? कौन सा व्यापार आपके लिए सबसे अच्छा और शुभ फलित रहेगा? आपके लिए भाग्यशाली रत्न कौन सा है? उसको पहनने की विधि क्या है? कुंडली में कितने राजयोग बनते हैं? सरकारी नौकरी का योग है या नहीं? उसके बारे में कंप्लीट जानकारी हम आपको कुंडली रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं, जिसको अभी जो आप ये स्क्रीन पर नंबर देख पा रहे हैं ना, उस पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं और दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। अगर आपकी कोई भी समस्या है जिसका आप समाधान चाहते हैं, जैसे कि आपका विवाह का योग नहीं बन रहा है, बहुत जगहों पर आप रिश्ता देख देख कर आखिर थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई भी रिश्ता फाइनल नहीं हो पाता या रिश्ता होकर बार बार टूट जाता है। व्यापार में आपको नुकसान हो रहा है, घर में धन की कमी बनी रहती है, या आपके ऊपर कर्ज हो चुका है जिसको आप चुका नहीं पा रहे हैं, आपके बनते बनते काम लगातार बिगड़ जाते हैं, अटक जाते हैं, पति पत्नी के बीच आपस में बनती नहीं है, घर परिवार में लड़ाई झगड़ा या गृह कलेश बना रहता है, आपको संतान का सुख नहीं मिल रहा है, बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता, बच्चे लगातार सरकारी नौकरी या किसी अच्छी नौकरी की तलाश कर रहे हैं लेकिन उनको सफलता नहीं मिल पा रही है, या लड़का लड़की का विवाह होने जा रहा है, संबंध होने जा रहा है और विवाह से पहले आप दोनों का कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं, अष्टकूट रीति से गुण मिलान करवाना चाहते हैं। अगर कुछ भी समस्या है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं और दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। चलिए जान लेते हैं अप्रैल 2024 से ही दूसरी जो भाग्यशाली राशि बनेगी ना, वो आती है तुला राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर रा, री, रू, रे, रो, ता, ती, तू और ते से शुरू होता है, उनकी तुला राशि होती है। तुला राशि वाले लोगों के लिए अप्रैल का जो महीना है ये बहुत ही सुखद और लाभकारी रहने वाला है। एक तो महीने की शुरुआत में जो भी व्यक्ति रोजगार की तलाश कर रहे हैं या कोई बेरोजगार है, उन लोगों को लिए काफी ज्यादा खुशखबरी प्राप्त होगी, आपको सफलता मिलेगी। और साथ ही अगर आप पहले से ही नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं ना, तो कार्यस्थल में सीनियर और जूनियर दोनों का ही आपको भरपूर सहयोग मिलेगा। जो भी कुंवारे हैं, सिंगल है, उनका विवाह का योग सुनिश्चित रहेगा, प्रेम संबंधों में मधुरता रहेगी। और अगर आप किसी के प्रति वफादार है तो अप्रैल के महीने में आप उसे अपने प्रेम विवाह का प्रस्ताव भी दे सकते हैं। और ग्रहों की उचित दशा इस बात की तरफ प्रबल संकेत दे रही है कि आपका जो विवाह का प्रस्ताव है वो मंजूर भी हो जाए। बाकी कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में फैसला आपके पक्ष में रहेगा। महीने के बीच में किसी ऐसे व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी जिससे आपकी कोई भी बड़ी चिंता दूर हो सकती है। आपके लव पार्टनर से जुड़ा कोई आपको बड़ा सरप्राइज मिल सकता है और आप अपने दोस्तों के साथ, अपने मित्रों के साथ यात्राओं पर भी जा सकते हैं। अगर आप कुंवारे हैं, सिंगल है, तो किसी के भी साथ आप रिलेशनशिप में आ सकते हैं। तुला राशि वाले लोगों को उपाय बताया गया है कि शीघ्र विवाह के लिए आप हर गुरुवार और पूर्णिमा के दिन वट वृक्ष की 108 बार परिक्रमा करें और गुरुवार को वट वृक्ष में आप जल अर्पित करें और साथ ही कम से कम पांच गुरुवार तक वट वृक्ष या केले के वृक्ष की भी पूजा करें। चलिए जान लेते हैं अप्रैल 2024 से ही अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है वृश्चिक राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर तो, ना, ने, नु, ने, नो, या, ये और यू से शुरू होता है, उनकी वृश्चिक राशि होती है। वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए अप्रैल का महीना शुभ और सफलता लेकर आने वाला है। हालांकि महीने के बीच में कुछ परेशानी आ सकती है, चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ सकता है, लेकिन आप सब कुछ आसानी से उसे संभाल लेंगे। इस महीने में आप एक अलग ही ऊर्जा और अपनी मैनेजमेंट के जरिए सभी सफलता को प्राप्त करने में सफल बनेंगे। कुंवारे लोग विवाह का शुभ समाचार पा सकते हैं। आपके विवाह की बातचीत चलना शुरू होगी और संतान की तरफ से भी आपको गुड न्यूज प्राप्त हो सकती है। अप्रैल के महीने में वृश्चिक राशि वाले लोगों को इनकम से ज्यादा खर्च हो सकता है, खर्च पर सावधान रहिएगा। बाकी आपके प्रेम संबंध और विवाह का सुख दोनों ही योग प्रबलता के साथ बन रहे हैं। इसी महीने आप किसी के भी साथ रिलेशनशिप में आ सकते हैं और आगे जाकर उसके साथ आपका विवाह का योग भी बन सकता है। आप लोगों को उपाय बताया गया है कि आप शीघ्र विवाह के लिए हर रोज शिव पार्वती जी की एक साथ पूजा करें, चाहे आप घर पे ही करें, चाहे किसी मंदिर में जाकर करें। और साथ ही माता पार्वती जी से अपने शीघ्र विवाह से जुड़ी इच्छा जो है वो आप उनके सामने रखें, जल्द से जल्द आपकी इच्छा पूर्ण हो सकती है। उसके अलावा सोमवार के दिन शिवलिंग पर कच्चा दूध, बेलपत्र और चावल आदि चढ़ाकर आप पूजा कीजिए, जिससे भगवान शिव शंकर के आशीर्वाद से जल्द से जल्द आपका विवाह का योग बनेगा। चलिए अप्रैल 2024 से ही अगली यानी कि अंतिम जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है धनु राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर ये, यो, भा, भी, भू, ध, फ, ड और बे से शुरू होता है, उनकी धनु राशि होती है। धनु राशि वाले लोगों के लिए भी अप्रैल 2024 का जो महीना है ये बहुत ही अच्छा और शुभ फल देने वाला रहेगा। आप जितनी मेहनत करेंगे उसकी तुलना में आपको फल मिलेगा। जो भी व्यक्ति कुंवारे हैं, सिंगल है, चाहे आपकी उम्र कितनी ही क्यों ना हो चुकी हो, आपको विवाह से जुड़ी कुछ बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। करियर और बिजनेस को लेकर भी आगे बढ़ने की दिशा में आप काम करेंगे, आपको अपने भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। कार्यस्थल पर सीनियर और जूनियर दोनों के ही सहयोग से आपके जो भी अटके हुए कामकाज है वो बनने लगेंगे। और जो भी धनु राशि वाले अगर कोई नौकरी करते हैं ना, तो प्रोफेशनल लाइफ में आप कुछ नया या बेहतर करने का अवसर प्राप्त करेंगे। इस महीने में आपकी इनकम में सुधार रहेगा। व्यापार में आपको मनचाहा लाभ मिलेगा और लंबे समय से अगर आपका कहीं पर भी फंसा हुआ धन है, पैसा है, तो भी आपको वापस मिल सकता है। आप लोगों के उपाय बताया गया है कि शीघ्र विवाह के लिए आप हर गुरुवार के दिन नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर स्नान करें और भोजन में केसर का सेवन करने से भी शीघ्र विवाह की संभावनाएं बनती है और कुंडली में अगर कोई भी विवाह से जुड़ा दोष है तो वो भी दूर होने की संभावना है। तो चलिए मित्रों, इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर देते हैं विराम। फिर से होंगे हाजिर एक और नई और काम की जानकारी के साथ। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्णा, जय श्री शनिश्चराय।